हेलो दोस्तों, tayarikarlo चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं Hindi Bhasha evam Sahitya पर आधारित 150 महत्वपूर्ण प्रश्नों की। तो दोस्तों ये वन लाइनर क्वेश्चन है, बहुत ही महत्वपूर्ण है, पूरी वीडियो के साथ बने रहिए। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस कर लें। इसके बाद चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर आप Hindi Bhasha evam Sahitya पर आधारित 500 प्लस वीडियोस देख सकते हैं, हिंदी साहित्य के इतिहास पर आधारित वीडियोस देख सकते हैं, हिंदी व्याकरण के संबंधित आप मास्टर क्लासेस देख सकते हैं, ugc net JRF के लिए कंप्लीट क्लासेस, मॉक टेस्ट भी देख सकते हैं। पहला प्रश्न है, श्यामा स्वप्न के लेखक कौन है? उत्तर है ठाकुर जगमोहन सिंह। प्रश्न है, मेरी तेरी उसकी बात के लेखक कौन है? यशपाल। प्रश्न है, भाषा और समाज के लेखक कौन है? रामविलास शर्मा। प्रश्न है, उत्तर संरचनावाद के मुख्य विचारक कौन है? सास्यूर। प्रश्न है, अर्धकथानक किस भाषा की रचना है? ब्रज भाषा की। प्रश्न है, हिंदी भाषा की पहली आत्मकथा अर्धकथानक सन 1641 ईस्वी के लेखक कौन है? बनारसी दास जैन। प्रश्न है, नागफनी झूठन मुर्दहिया किस विधा की रचना है? दलित आत्मकथाएं हैं। प्रश्न है, आखिरी कलाम का प्रतिपाद्य विषय क्या है? इस्लाम दर्शन। प्रश्न है, पुहु पावती किसकी रचना है जिसका संपादन डॉक्टर परमेश्वरी लाल गुप्त ने किया था? संत दुखहरण की। अगला प्रश्न है, निज भाषा बोलहूं लिखहूं पढ़हूं लिखहूं सब लोग किसकी पंक्ति है? श्रीधर पाठक की। प्रश्न है, Nayi kavita पत्रिका का प्रकाशन कहां से होता था? प्रयाग से। अगला प्रश्न है, महादेवी जी के काव्य में हमें छायावाद का शुद्ध रूप मिलता है, यह कथन किसका है? विनय मोहन शर्मा जी का। प्रश्न है, ग्रियर्सन विद्यापति को मानते हैं, क्या मानते हैं? श्रृंगारी कवि। प्रश्न है, प्रसिद्ध कविता आत्महत्या के विरुद्ध किसकी है? आत्महत्या के विरुद्ध रघुवीर सहाय की है। प्रश्न है, राजा शिव सिंह की पत्नी का नाम क्या था? लक्ष्मणा देवी।
प्रश्न है, आत्म परिचय रचना किस काव्य संग्रह से ली गई है? निशा निमंत्रण से। प्रश्न है, आदिकालीन जैन सिद्ध व नाथ साहित्य को सांप्रदायिक शिक्षा मात्र की संज्ञा किसने दी है? सांप्रदायिक शिक्षा की मात्र की संज्ञा आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने। प्रश्न है, बच्चन जी इलाहाबाद विश्वविद्यालय में किस विषय के प्राध्यापक थे? अंग्रेजी विषय के। प्रश्न है, पथ के साथी किस विधा की रचना है? रेखा चित्र है। प्रश्न है, ग्यारहवें रस के रूप में भक्ति रस को प्रतिष्ठित करने वाले आचार्य कौन हैं? रूप गोस्वामी। प्रश्न है, बांधो बांधो किरणें चेतन, तेजस्वी है तमज जीवन, आती भारत की ज्योति निर्धन महिमा बल, पंक्ति निराला की किस कविता से ली गई है? तुलसीदास कविता से ली गई है। प्रश्न है, दूसरा विश्व हिंदी सम्मेलन आयोजित हुआ था कब और कहाँ? स्थान पोर्ट लुइस मॉरिशस में 28 से 30 अगस्त 1976। प्रतिभागी देश थे 17, प्रतिनिधियों की संख्या थी 181। प्रश्न है, ग्यारहवां विश्व हिंदी सम्मेलन आयोजित हुआ था मॉरिशस में 18 से 20 अगस्त 2018 तक ग्यारहवें विश्व हिंदी सम्मेलन का आयोजन किया गया था। प्रश्न है, हिंदी भाषा के हिंदी शब्द का प्राचीनतम प्रयोग मिलता है, कहाँ मिलता है? जफरनामा में। प्रश्न है, हिंदी भाषा है, हिंदी भाषा किस प्रकार की है? वियोगात्मक प्रकार की। प्रश्न है, गुल की बन्नो कहानीकार कौन है? धर्मवीर भारती। प्रश्न है, इनमें से किस लेखक ने नाटकों में अभिनय करने के लिए अपने पिताजी के पिताजी से मूछ मुंडवा लेने की आज्ञा मांगी थी? किसने मांगी थी? प्रताप नारायण मिश्र ने। प्रश्न है, मगही किस उपभाषा की बोली है? बिहारी उप उपभाषा की। प्रश्न है, पद्मावत के सभी पात्र किस रूप में हैं? प्रतीक रूप में। प्रश्न है, दसवां विश्व हिंदी सम्मेलन आयोजित हुआ था, कहाँ हुआ था? स्थान भोपाल में, भारत, 10 से 12 सितंबर 2015। उद्घाटन द्वार किसके द्वारा किया गया था? नरेंद्र मोदी, जो कि प्रधानमंत्री थे भारत के। प्रतिभागी देश 27 थे और प्रतिनिधियों की संख्या थी 2000। पहला विश्व हिंदी सम्मेलन आयोजित हुआ था, कहाँ हुआ था? स्थान नागपुर, भारत में, 10 से 12 जनवरी 1975। किसके द्वारा उद्घाटन किया गया था? इंदिरा गांधी के द्वारा, जो उस समय की प्रधानमंत्री थी। भारत भारत की प्रतिभागी देशों में 30 प्रतिनिधियों की संख्या 122 थी। तब 30 प्रतिनिधियों की संख्या थी 122, 30 प्रतिनिधि देश थे। प्रश्न है, प्रेमचंद के कहानी संग्रह है मानसरोवर 8 भाग व गुप्तधन 2 भाग। प्रश्न है, जायसी का जिस राजघराने में बहुत मान था वह उसका नाम क्या है? अमेठी, अमेठी के राजघराने में। प्रश्न है, भा अवतार मोर नौ सदी तीस बरस ऊपर कवि बदी, यह पंक्ति किस कवि ने अपने जन्म के बारे में कही है? जायसी ने। अगला प्रश्न है, उस समय में हाट बाजार में जाना छोड़ घर में पड़े पड़े मृगावती और मधुमालती नाम की पोथियां पढ़ा करता था, यह कथन किसका है? बनारसी दास जैन का। अगला प्रश्न है, जादुई यथार्थवाद शब्द का सबसे पहले प्रयोग किसने किया था? गार्सिया मार्क्वेज ने। प्रश्न है, सूफी परंपरा में कितने हिंदू कवि हुए हैं? एक, वो कौन है? सूरदास पंजाबी, सूरदास पंजाबी। अगला प्रश्न है, इनमें से रीति काल का आदर्श काल कौन सा है? आदर्श काल कब है? 1650 ईस्वी से 1850 ईस्वी। प्रश्न है, विद्यापति ने अपभ्रंश को क्या कहा है? देशी वाणी। अगला प्रश्न है, बच्चन जी पर फारसी के किस कवि का प्रभाव है? उमर खय्याम का। प्रश्न है, विद्यापति के पदों में प्रधान रस कौन सा है? श्रृंगार रस। प्रश्न है, सचेतन कहानी का प्रवर्तन कब व किसने किया था? 1964 में महीप सिंह ने। अगला प्रश्न है, जायसी के पद्मावत काव्य को माना जाता है समसोक्ति।
प्रश्न है, सूफी शब्द की व्युत्पत्ति में किस शब्द को अधिकाधिक मान्यता मिली है? सूफ शब्द को अधिकाधिक मान्यता मिली है। प्रश्न है, हिंदू मग पर पांव न राख्यो का बहुतै जो हिंदी भाख्यो, यह पंक्ति किसकी है? नूर मोहम्मद की। अगला प्रश्न है, रीतिकालीन कवियों को रीतिबद्ध, रीति सिद्ध, रीति मुक्त कवियों की श्रेणियों में किसने, किस विद्वान ने विभाजित किया? रीतिबद्ध, रीति सिद्ध, रीति मुक्त, डॉक्टर विश्वनाथ प्रसाद मिश्र ने। प्रश्न है, किस विद्वान ने आदिकाल को जय काव्य काल कहकर पुकारा है? डॉक्टर रामशंकर शुक्ल रसाल ने। प्रश्न है, मैं जगजीवन का भार लिए फिरता हूं, फिर मैं जीवन में प्यार लिए फिरता हूं, यह पंक्ति किसकी है? यह पंक्तियों में प्रधान अलंकार कौन सा है? विरोधाभास अलंकार है। प्रश्न है, जायसी कृत चित्ररेखा नामक ग्रंथ का नायक कौन है? राजकुमार प्रीतम। राजकुमार प्रीतम। अगला प्रश्न है, आचार्य चिंतामणि को रीतिकाल का प्रवर्तक माना है, किसने माना है? शुक्ल जी ने। अगला प्रश्न है, प्रेमचंद फिल्मों में कृति है शिवानंद कामडे की। प्रश्न है, निलय उपाध्याय का उपन्यास पहाड़ का नायक है दशरथ मांझी। प्रश्न है, एक कुत्ता और मैना यह संस्मरण में गुरुदेव शब्द किसके लिए आया है? इस संस्मरण में गुरुदेव शब्द किसके लिए आया है? रविंद्रनाथ टैगोर के लिए। प्रश्न है, आचार्य केशव को रीतिकाल का प्रवर्तक माना है किसने? श्याम सुंदर दास ने। अगला प्रश्न है, गोरा उपन्यास किसका लिखा उपन्यास है? गुरुदेव टैगोर का। प्रश्न है, कहानी तीसरी कसम कसम जिस पर फिल्म बन चुकी है किसने लिखी है? फणीश्वर नाथ रेणु ने। अगला प्रश्न है, नैना जोगिन किसकी कहानी है? रेणु की, फणीश्वर नाथ रेणु जी की। अगला प्रश्न है, सारंधी उपन्यास किसका है? नरेंद्र कोहली का। प्रश्न है, किस कवि को हिंदी का आदि गीतकार माना जाता है?
विद्यापति को। प्रश्न है, नेताजी कहिन कृति है? नेताजी कहिन कृति किसकी है? मनोहर श्याम जोशी की। अगला प्रश्न है, उपन्यास को मानव चरित्र का आख्यान किसने कहा है? प्रेमचंद ने। प्रश्न है, औरत का दिल ऐसी चीज नहीं जिसे आज हिंदू कल मुसलमान कह दिया जाए, पंक्ति किस उपन्यास से है? चंद हसीनों के खुतूत उपन्यास से। प्रश्न है, हाल ही में आई फिल्म द माउंटेन मैन के निर्देशक हैं। ये फिल्म दशरथ मांझी के जीवन पर आधारित है। किसकी है? केतन मेहता की। प्रश्न है, भगवती चरण वर्मा की आत्मकथा कौन सी है? कहीं न जाए का कहिए। प्रश्न है, एकदा नैमिषारण्य उपन्यास लेखक हैं अमृतलाल नागर। प्रेमचंद को प्रेमचंद नाम किसने दिया था? दया नारायण निगम ने। अगला प्रश्न है, मृगावती की रचना कुतुबन ने कितने समय में पूरी की थी? दो महीने दस दिन में। प्रश्न है, आवारा मसीहा निम्न में से किसकी रचना है? विष्णु प्रभाकर की आवारा मसीहा। अगला प्रश्न है, मिलन का नाम मतलो मैं विरह में चिर हूँ, यह पंक्तियां किसकी हैं? प्रस्तुत पंक्तियां हैं महादेवी वर्मा जी की। अगला प्रश्न है, रामकुमार वर्मा ने जायसी के गुरु जायसी के गुरु किसको बताया है? सैयद मोहिउद्दीन को। प्रश्न है, दोहावली के लेखक कौन है? रहीम। प्रश्न है, काला इतिहास काव्य है बलदेव वंशी जी का। अगला प्रश्न है, महर्षि वेदव्यास के पुत्र का नाम है क्या है? सुखदेव शुकदेव। प्रश्न है, पांडवों ने हस्तिनापुर पर कितने वर्षों तक राज्य किया था? छत्तीस वर्षों तक। अगला प्रश्न है, भीष्म पितामह का वास्तविक नाम था देवव्रत। प्रश्न है, अपभ्रंश को पुरानी हिंदी मानने वालों में कौन नहीं है? कौन नहीं है? रामविलास शर्मा नहीं है, ये पुरानी हिंदी अपभ्रंश को नहीं मानते हैं। अगला प्रश्न है, नाथ में रसासनी कौन थे? नागार्जुन।
प्रश्न है, छोरा कुल्हारी किसकी आत्मकथा है? किशोरी शांताबाई काले जी का। प्रश्न है, शिरीष के फूल नामक निबंध किस संग्रह से उद्घृत है? कल्पलता से। प्रश्न है, हिंदी साहित्य की भूमिका रचना काल क्या है इसका? 1940। प्रश्न है, लाइन ऑफ फायर अथवा अग्निपथ आत्मकथा किसकी है? जनरल परवेज मुशर्रफ की। प्रश्न है, आता ही होगा कोई नया मोड़ हिंदी के किस कवि के जीवन पर आधारित है? किस जीवन पर आधारित पुस्तक का हाल ही में विवेचन किया गया था? लीलाधर जगुड़ी। रविंद्रनाथ टैगोर को प्रगतिशील लेखक संघ का अध्यक्ष बनाया गया था 1938 में। प्रश्न है, हिंदी रंगमंच दिवस कब मनाया जाता है? 3 अप्रैल को। अगला प्रश्न है, यात्रा के लिए निकलती है बुद्धि पर हृदय को भी साध लेकर, यह कथन किसका है? आचार्य शुक्ल जी का। अगला प्रश्न है, हजारी प्रसाद द्विवेदी द्वारा लिखित नहीं है कौन सा है? ऑप्शन हिंदी साहित्य का आरंभ या हजारी प्रसाद द्वारा लिखित नहीं है। अगला प्रश्न है, हजारी प्रसाद द्विवेदी ग्रंथावली के कितने खंडों में संकलित है? ग्यारह। प्रश्न है, शिरीष के फूल निबंध किस शैली का है? ललित निबंध है। अगला प्रश्न है, शिरीष के फूल नामक निबंध किस संग्रह से उद्घृत है? उत्तर है कल्पलता। अगला प्रश्न है, हिंदी साहित्य की भूमिका का रचना काल क्या है? 1940। प्रश्न है, हजारी प्रसाद द्विवेदी किस विषय के प्राध्यापक रहे? हिंदी विषय के। प्रश्न है, शिरीष के फूल निबंध किस शैली का है? ललित निबंध शैली का है। ललित निबंध दोबारा हो गया ये प्रश्न। अगला प्रश्न है, हजारी प्रसाद द्विवेदी ने शांति निकेतन से प्रकाशित किस पत्रिका का संपादन किया था? विश्व भारती पत्रिका का। अगला प्रश्न है, हजारी प्रसाद द्विवेदी को किस रचना पर साहित्य अकादमी पुरस्कार प्राप्त हुआ था?
आलोक पर्व पर। अगला प्रश्न है, कल्पलता का रचना काल क्या है? 1951। प्रश्न है, हजारी प्रसाद द्विवेदी ने शिरीष के माध्यम से संदेश दिया है। क्या संदेश दिया है? विपरीत हालतों में भी प्रसन्न चित्त रहने का संदेश दिया है। प्रश्न है, दिन दस फूला फूलिकय खंकड़ भया पलास निबंध में सप्रयोजन नियोजित कबीर की उक्त की अन्योक्ति है। जीवन नश्वर है। प्रश्न है, द्विवेदी जी को हिंदी सेवा हेतु सन उन्नीस सौ सत्तावन में किस अलंकार से विभूषित किया गया था? पद्म भूषण अलंकार से। अगला प्रश्न है, प्रेमचंद की पहली रचना किस विधा में थी? उर्दू लेखन में। प्रश्न है, उर्दू लेख में पहली रचना थी जिसका नाम था ओलिवर क्रमवेल। 1 मई 1930 में बनारस के उर्दू साप्ताहिक पत्र आवाज़ एक खल्क में प्रकाशित हुई। प्रेमचंद की अंतिम कहानी कौन सी है? कफन। प्रश्न है, प्रेमचंद के प्रथम कहानी संग्रह सोजे वतन 1907 में कितनी कहानियों का संग्रह था? इसमें कितनी कहानियों का संग्रह था? 5 कहानियों का संग्रह था। प्रश्न है, प्रेमचंद का विधवा विवाह पर आधारित उपन्यास कौन सा है? प्रेमा। अगला प्रश्न है, प्रेमचंद का उपन्यास जिसको गांधीवादी उपन्यास भी कहा जाता है वह कौन है? रंगभूमि। प्रश्न है, प्रेमचंद पहला उपन्यास जो कि उर्दू उपन्यास कौन सा है? असरारे मा आबिद उर्फ देवस्थान रहस्य। ये 8 अक्टूबर 1903 में धारावाहिक के रूप में प्रकाशित हुआ। उर्दू पत्रिका आवाज़ ए खल्क में यह प्रकाशित हुआ था। अगला प्रश्न है, राजा जनक के भाई का नाम क्या है? कुशध्वज। कुशध्वज। प्रश्न है, दशरथ के मंत्री का नाम क्या है? सुमंत्र। प्रश्न है, पंपा सरोवर सरोवर पर किस ऋषि का आश्रम था?
मतंग ऋषि का। प्रश्न है, सीढ़ियां शुरू हो गई हैं, यह रचना की विधा क्या है? आलोचना। प्रश्न है, आलोचना अशोक वाजपेयी। अगला प्रश्न है, दशरथ मांझी की जीवनी पहाड़ में ऊंचा आदमी के लेखक कौन है? सुभाष गातांडे। प्रश्न है, पद्मावत को प्रकाश में लाने का श्रेय किस आलोचक को दिया जाता है? उत्तर है चार्ल्स इलियट को। अगला प्रश्न है, रेणु का नया घर कहानी के लेखक कौन है? सूर्य बाला। प्रश्न है, राघव विलास जो कि महाकाव्य है किसका है? विश्वनाथ का। प्रश्न है, जाति प्रथा की अमानवीयता को प्रकट करने वाली कहानी कौन सी है? दूध का दाम। प्रश्न है, कौन सी रचना विस्थापन के दर्द को प्रकट करती है? माटी वाली। प्रश्न है, माटी वाली। टिहरी बांध के कारण उत्पन्न विस्थापन की समस्या को प्रकट करती विद्यासागर नौटियाल की कहानी माटी वाली है। प्रश्न है, भगत की गत किसकी व्यंग्य रचना है? हरिशंकर परसाई की। प्रश्न है, किस उपन्यास में गांधी जी के नमक सत्याग्रह और भारत छोड़ो आंदोलन की पृष्ठभूमि में एक ही परिवार की चार पीढ़ियों का चित्रण है? भूले बिसरे चित्र में। प्रश्न है, कौन सा एक कवि सगुण निर्गुण भक्ति धारा में समान रूप से लोकप्रिय रहा है? वह कवि है रामानंद। कौन है? रामानंद। अगला प्रश्न है, जैनेन्द्र का कौन सा उपन्यास डायरी शैली में लिखा गया है? जयवर्धन। प्रश्न है, हिंदी भाषा में शिकार साहित्य का अप्रतिम लेखन कौन है? लेखक कौन है? श्री राम शर्मा। अगला प्रश्न है, कहाँ करुणानिधि केशव सोए, जगत नहिम अनेक जतन करी भारतवासी रोए, प्रस्तुत पंक्तियों के लेखक कौन है?
भारतेंदु हरिश्चंद्र। अगला प्रश्न है, हिंदी साहित्य में प्रकाशित प्रथम पत्र संग्रह के संपादक कौन है? बनारसी दास। प्रश्न है, देवकी नंदन खत्री का उपन्यास चंद्रकांता संतति कितने भागों में प्रकाशित हुआ था? 24 भागों में। अगला प्रश्न है, महर्षि वेदव्यास के पिता का नाम क्या है? पाराशर। पाराशर। प्रश्न है, रवि विलास रव, रति विलाप उपन्यास किसका है? शिवानी का। प्रश्न है, किस्सा जाम कहानी किसका है? किस्सा जाम का कहानीकार कौन है? नाशिरा शर्मा। जांच अभी जारी है कहानी किसकी है? ममता कालिया की। रामविलास शर्मा की आत्मकथा के कितने भाग हैं? तीन। गूंगा नहीं था किसकी कृति है? जयप्रकाश कर्दम की। प्रश्न है, मंगल भवन रचना किसकी है? विवेकी राय की। प्रश्न है, हिंदी की प्रथम दलित कविता कौन सी है? अछूत की शिकायत। प्रश्न है, अछूत की शिकायत त्याग भूमि पत्रिका के संपादक कौन है? हरिभाऊ उपाध्याय। प्रश्न है, लोकतंत्र रक्षी साहित्य मंच की स्थापना किसने की है? रेणु ने। प्रश्न है, पाया पत्र तुम्हारा पत्र संग्रह में नेमीचंद्र और खाली स्थान पत्रों का संकलन है। नेमीचंद्र और मुक्तिबोध के पत्रों का संकलन है। नेमीचंद्र और मुक्तिबोध। प्रश्न है, सभ्यता का संकट निबंध के लेखक कौन है? अज्ञेय। प्रश्न है, मेरे राम का मुकुट भीग रहा है निबंध का लेखक कौन है? पंडित विद्या निवास मिश्र। प्रश्न है, हर बारिश में यात्रा वृतांत किसका है? निर्मल वर्मा। अगला प्रश्न है, कौन ललित निबंधकार नहीं है? आचार्य शुक्ल ललित निबंधकार नहीं है। अगला प्रश्न है, मानव ही सब भाप हो गए पंक्तियां किसकी हैं? अज्ञेय की। यह हिरोशिमा कविता से है। अगला प्रश्न है, सोमर सोम तीर्थ किसका उपन्यास है? रघुवीर चौधरी का। प्रश्न है, हिंदी के पहले ऐसे गद्य लेखक जिन्होंने कवि सम्मेलन पर गद्य पढ़कर कवियों से ज्यादा वाहवाही लूटी है।
शरद जोशी ने। प्रश्न है, गारसा दा तासी के इतिहास से पूर्व किस विद्वान द्वारा साहित्य इतिहास लिखा गया था? गोकुलनाथ, गोकुलनाथ के द्वारा। अगला प्रश्न है, प्रेमचंद के नाम से पहली कहानी बड़े घर की बेटी कब और कौन सी पत्रिका में प्रकाशित हुई थी? जमाना पत्रिका में 1910 में। प्रश्न है, प्रेमचंद की पहली हिंदी कहानी सौत कौन सी मासिक पत्रिका में और कब प्रकाशित हुई? सरस्वती पत्रिका में 1915 ईस्वी में। प्रश्न है, भारतेंदु जी का एक रात में लिखा नाटक कौन सा है? अंधेर नगरी 1881 में लिखा नाटक है। प्रश्न है, यथार्थ और आदर्श निबंध किसका है? महादेवी वर्मा का। प्रश्न है, सदा नीरा का तात्पर्य क्या है? सदैव जल से परिपूर्ण। प्रश्न है, 20वीं शताब्दी में यूरोप में हुई फ्रांसीसी क्रांति, फ्रांसीसी क्रांति के बाद चली परिवर्तन की लहर को संज्ञा दी गई है। क्या संज्ञा? रिनेसा संज्ञा दी गई है। प्रश्न है, प्रेमचंद के उपन्यास का पहला दलित पात्र कौन है? सूरदास। प्रश्न है, मुंशी प्रेमचंद का पिता प्रदत्त नाम था। पिता का धनपत राय। मुंशी प्रेमचंद के पिता का नाम, पिता प्रदत्त नाम मतलब पिता के द्वारा नाम दिया गया धनपत राय। प्रश्न है, अमृतलाल नागर का नाटक चढ़त न दूजो रंग किस पर आधारित है? सूरदास पर। तो दोस्तों यह थे वन लाइनर क्वेश्चन की जो हमारी सीरीज थी, बहुत ही अच्छे और महत्वपूर्ण प्रश्न इसमें शामिल थे। अगर आपने पिछली सीरीज नहीं देखी है तो आप प्लेलिस्ट में जाकर उसे देख सकते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी श्रोताओं का बहुत बहुत धन्यवाद।